नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका माचले हैं मैंना मेरी शिर आज की सम्ट बात करने वाले हैं E-Shram Card धारकों के बारे में दोस्तों बहुत सारे ऐसे लोग है जो कि यहाँ पे गलती से अपना E-Shram Card बना लिये हैं तो ऐसे में बहुत सारा लोग चाहते हैं कि हम अपना e-sum card को किस तरिके से delete कर सकते हैं, किस तरिके से cancel कर सकते हैं, जिससे कि हमारा e-sum card है वो जो हापर खत्म हो जाए हमारा e-sum card जो हापर delete हो जाए, तो आज किस बनाओकम जानकाई देने बाले हैं कि अगर आप एक student है औ आप जो है इसरम कार्ट को डिलीट किस परकार से कर पाईएगा आज के दुदावकम जानकाई देने वाले हैं दोस्तों बहुत सालोग आपर मैसेज करते नहीं करते हैं कि सर अस्टुएंट का यहाँ पर बनबाना है या फिर नहीं बनबाना है तो इस पर मैंने जो प्रॉपर किस परकार से करना या फिर केंसिल किस परकार से आप लोगों का जो इसरम कार्ट है उसको करना है वो हम आप लोगों को आप बतायते हैं तो वीडियो को पुरा लास्तर का देखते रही है उससे पर अगर आपने माचन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेटिकल बताएंगे कि अभी आप किस तरीके से डिलीट करवा सकते हैं दोस्तों बहुत सारे ऐसे अस्टुएंट हैं जो कि यहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं जो कि यहाँ पर इस रम कार्ड है उसको बना लिया है तो वह सभी लोग है जो इसको डिलीट करना चाहते हैं साथ में चलके जब आपने हाँ पर नौकडी कीजेगा तो उसमें आपनों को प्रॉब्लम हो सकती है और आपनों को दिक्कत है हाँ पर देखने को मिल जाएगा दोस्तों इस रम कार्ड इसलिए बनाय जा रहा है कि आपनों का एक यूनिक आइडेंटिटी हो जाएगा कि आप जो एक पर नाम इसमें जूरबा लेते हैं तो सरकार की नजर में आप जोए एक स्रमिक हो जाइएगा एक केहां पर करने वाले लोग हो जाईएगा एक अस्रंगठी तहां पर मजधूर हो जाईएगा तो ऐसे कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं वो भी हम आप लोगईन करते हैं तो वहां पर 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 आप अभी फिलहाल आप क्या कर सकते हैं तो अगर आपने गलती से अपना इस्रम कार्ट बनबा लिया है और ये सभी लोग हैं जो कि यहाँ पर इस्रम कार्ट नहीं बनवाना चाहिए था और वो जो यहाँ पर इस्रम कार्ट बनबा लिये हैं तो ऐसे में आपको करना कुछ भी नह कुछ दिन के बाद इंहां पर वेरिफिकेशन शुरू किया जाएगा जिसमें कि आप लों को आप पर वेरिफाई किया जाएगा कि कौँ जो है असली में यहाँ पर काम करना है कौँ असंगठित स्रमिक हैं तो वैसे में अगर आप वहाँ पर Cancel करवाना चाते तो verification में आप जो हाँ पर Cancel करवा सकते हैं कि हम जो हाँ पर काम नहीं करते हैं या फिर हमारा जो है गलती से हाँ पर Ishram Card बन गया है तो इस तरीके से आप जो हाँ पर Cancel करवा सकते हैं लेकिन फिलहाल कोई भी option नहीं है, जहां से कि आप cancel करवा सकते हैं, फिलहाल हमें जानकारी सिर्फ इतना दिया गया है, कि अगर आप यहाँ पर cancel करवाना चाते हैं, तो कोई भी lab जो है, जो भी lab यहाँ पर इस रमकार्ड के दोरा दिया जाता है, उस lab को आप लोग नहीं ले तो automatically आप लोग जो इस रमकार्ड है, उसको डिलीट कर दिया जाएगा, या फिर कोई option यहाँ पर update किया जाता है, कि आप लोग को डिलीट करने का हाँ पर option आता है, तो भी मैं आप लोग को जानकाई दे दूँगा, कि आप लोग को किस तरीके से डिलीट करना है, तो फिलह आप जो आप डिलीट नहीं कर सकते हैं, फिलाल आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, तो इसलिए अगर आप यहाँ पर इस रमकार्ड बनबाते हैं, तो सोंच समझ कर इस रमकार्ड बनबाईएगा, आप अपने आसपास के जो लोग होंगे, उनको भी आप बता दिजिएगा, क तो थोड़ा ध्यान से आप लोग इस रमकार्ड बनबाईएगा, आसा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आऊगा, गड़े वीडियो पसंद आएगा, तो लाइट किए इस वीडियो को, सब्सक्राइब जमाच चैनल को, साथी सेट किए इस वीडियो को, ताकि और भी कुछ जानकारी मिल सके, मिलते नेक्स में तक लिए धन्यबाद